हेलो दोस्तों, मैं हूं Renuka Dora और आप देख रहे हैं मेरा channel Renuka Dora. Thank you so much सभी का Renuka Dora चैनल पे स्वागत है आप सभी का। तो दोस्तों, आज मैं रेड साड़ी ड्रैप की हूँ, कैसा है बताना ज़रा। ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है, बहुत ही सॉफ्ट साड़ी है और बिल्कुल भी इसका महंगी साड़ी नहीं है, बहुत ही कम कम है इसकी प्राइस। और देखने से लग रहा है कि कितनी की प्राइस होगी ये, पर ये बहुत कम प्राइस है, ज़्यादा की नहीं है। पर ये देखने में कितना सुंदर और ब्यूटीफुल लग रहा है। एक कलर रेड कलर है और इसमें मैं गोल्डन कलर का ब्लाउज़ पहनी हूँ और इसी के साथ इसको पहन के मैं आपको तीन डिश बनाऊंगी। यहाँ पे आज बरसात के सीज़न में आ रही है, तो बरसात के सीज़न में सबको पकोड़े बहुत पसंद है। तो बेसन के पकोड़े चाय के साथ और कड़ी है, बेसन की पकोड़े की कड़ी और बेसन की पकोड़े की सब्जी, मैं तीनों आपको यहाँ पे शेयर करूँगी आपके साथ। तो मेरे वीडियो पे लास्ट तक बने रहना, जाना भी मत, क्योंकि मैं इसमें क्या क्या डाली हूँ आप जब तक नहीं देखोगे आप बना नहीं पाओगे। तो आप ज़रूर इसको देखना और अपने घर पे बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है पकोड़े, बेसन के पकोड़े हैं ये, और बरसात के सीज़न में इसको चाय के साथ इसका आप आनंद लीजिए। और ये कड़ी भी मैं बनाई हूँ, देखिए ये बेसन की कड़ी है और ये बहुत ही यमी है, इसको भी मैं आपको साथ शेयर करूँगी। और और ये पकौड़े की सब्जी है। तो तीनों डिश आज ही मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कैसे बनाए हैं हम। तो सबसे पहले बेसन लूँगी एक बर्तन पे और इसमें तो दोस्तों देखिए, इसमें ये बेसन में मैं हाफ टी स्पून के करीब में इसमें बेकिंग सोडा डाली हूँ और नमक स्वाद अनुसार। तो ये बहुत ही और इसमें हींग डाल रही हूँ, हींग दो चुटकी है। और प्याज डालूँगी और हरी मिर्ची इसमें। तो प्याज मैं इसमें छोटे छोटे टुकड़े में डाल के पकौड़ी बनाऊँगी। अगर मैं अलग से अगर पकौड़ी बनाती तो इसमें लंबे लंबे प्याज इस पकौड़े में अच्छे लगते हैं, लंबे स्लाइसेस में कटी हुई प्याज। तो आप वैसी बनाना। और इसमें मैं अजवाइन डाल रही हूँ। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ में मसल के इसमें डालिए तो और टेस्ट आएगा। और चिली फ्लेक्स इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ। और सबको अच्छी तरह से फिर मिला लेंगे, इसका एक बेटर बनाएंगे। तो इसमें पानी डाल के एक अच्छा सा बेटर बनाएंगे, इसको अच्छी तरह से फेंटेंगे। तो अगर भी जब भी पानी डालोगे तो थोड़ा थोड़ा डालना है, एक साथ मत डालना, नहीं तो ये पतला हो जाएगा। तो हमको ध्यान रख के जब ज़रूरत पड़े तब इसमें हम पानी डालेंगे और इसको हम फेंटेंगे। तो इसमें सोडा डाल दिए हैं तो ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने अच्छा सा एक स्मूथ सा बेटर बन जाएगा।
तो देखिए मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी डाल के इसका एक बेटर तैयार कर रहे हैं और इसमें थोड़ा सा मैं रिफ़ाइन ऑयल डालूँगी। रिफ़ाइन ऑयल डालने से पकौड़ी और भी सॉफ्ट और और भी क्रिस्पी बनेगी। तो मैं इसमें रिफ़ाइन ऑयल एक चम्मच डाली हूँ और इसको फिर अच्छी तरह से मिला ले रही हूँ। अब एक कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे और इसे हम रिफ़ाइन ऑयल में बनाएंगे। तो रिफ़ाइन ऑयल डाल दी हूँ और ये गर्म हो चुके हैं। जब भी पकोड़े बनाएं तो थोड़ा गर्म करके इसको मीडियम फ्लेम में कर दें, एकदम स्लो में मत रखिए, नहीं तो इसमें तेल पकड़ लेगा। और जो साइज़ की आपको पकौड़ी बनानी है उस साइज़ की आप बना सकते हैं। तो देखिए जैसे भी मैं पकौड़ी बना रही हूँ तो फट से ये तेल के ऊपर आ जा रहा है पकौड़ी, यानी कि बहुत ही हल्का और सॉफ्ट बना है पकौड़ी, डूब नहीं रहा है नीचे। जैसे भी मैं इसको डाल रही हूँ वैसे ही ऊपर आ जा रहा है और ये और जितना मैं डाल रही हूँ उससे डबल हो जा रहा है, यानी कि ये बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही क्रिस्पी ये पकौड़े बनेंगे, बहुत ही टेस्टी। तो देखिए दोस्तों, जितना जब भी डाल रही हूँ इसकी साइज़ डबल हो जा रही है और तुरंत ही तेल के ऊपर आ जा रहा है। तो इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, कच्चापन बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। तो देखिए पकौड़ी कैसे बन रहे हैं। इस बरसात के सीज़न में पकौड़ी इस तरह से गरम-गरम बनाएं और आनंद लें गरम-गरम पकौड़ी का चाय के साथ, बहुत ही टेस्टी और यम्मी। तो हर रोज़ बरसात तो एक दिन नहीं आती है, हर रोज़ अलग-अलग बरसात के सीज़न में अलग-अलग पक-, के पकौड़े बनाएं और आनंद लें। तो देखिए ये कलर कितना अच्छा आ गया है, पकौड़े मेरे बन के रेडी है, बन गया है, आप देख सकते हो इसका कलर। अब इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और गरम चाय बना के इस पक-, पकौड़े को सर्व करूँगी। और इसमें हरी मिर्ची भी मैं डाल दी हूँ, जिसको तीखी चाहिए हरी मिर्ची पकौड़े के साथ अच्छा लगता है। तो देखिए लग रहा है ना एकदम मज़ा, मज़ेदार नाश्ता शाम के समय का। तो चलिए फिर मैं पकौड़ी का आपको कड़ी बनाना सिखाऊंगी और कड़ी भी बहुत ही अच्छा टेस्टी कड़ी। तो इसके लिए कड़ी के लिए पहले मैं बेसन ली हूँ और इसमें दो चम्मच, बड़े चम्मच से दो चम्मच बेसन ली हूँ और इसमें दही डाल रही हूँ। दही खट्टी थोड़ी होनी चाहिए, अगर कम खट्टा रहेगा तो कड़ी मज़ा नहीं आता है, तो थोड़ा खट्टा दही होना चाहिए। और इसको मैं देखिए कितना दही डाल रही हूँ, आधा एक कटोरी के लगभग मैं दही डाली हूँ।
बेसन दो चम्मच और एक कटोरी के लगभग दही रहेगा। दही हल्का खट्टी होनी चाहिए, ज़्यादा भी नहीं। खट्टा मतलब पूरा खट्टा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी दही खट्टी नहीं है तो आप दिन में बना लो कड़ी, दोपहर में खाओगे तो अपने आप खट्टा थोड़ा सा दही हो ही जाता है। तो देखिए इसको आपके पास इस तरह सा मतलब फेंटने वाला होगा तो आप दही को फेंट लेंगे, दही और बेसन को। उसके बाद इसमें हम हल्दी डालेंगे एक चम्मच के करीब और नमक डालेंगे और इसको मैं गैस में बैठा दूँगी खौलने के लिए। तो इसको आप लगातार चलाते हुए मतलब नीचे चिपके नहीं और अच्छे तरह से पक जाए। तो देखिए दोस्तों, ये बॉयल हो चुका है, ऊपर तक आ चुका है ये। अब इसमें हम पकौड़े डालेंगे। अब पकौड़े को डाल के दो मिनट ही रखना है, ज़्यादा नहीं, तुरंत गैस बंद कर देना है, क्योंकि एक पकौड़े तो बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे। कड़ी में जैसे ही गर्म कड़ी में जाएंगे तो पकौड़े एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। इसलिए हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, दो मिनट सिर्फ इसको एक बॉयल मतलब हल्का से ही बॉयल हो जाए पकौड़ी के साथ और इसे हम गैस बंद कर देंगे। अब इसका छोंक लगाएंगे तो इस वही तेल में जिसमें पकौड़ी तली थी वही तेल में हम छोंक लगाएंगे। तो इसमें हम जीरा डाल रहे हैं, पचफोरन है इसमें सौंफ, जीरा और मेथी, काला जीरा। तो इसका पचफोरन में एक अलग सा टेस्ट आता है, तो अलग तरीके का ये राजस्थानी या कड़ी है, मैं इसे बना रही हूँ। तो इसमें पचफोरन में डाली हूँ और इसमें सरसों और सूखी मिर्ची। बहुत अच्छा छोंक अगर डालोगे कड़ी में तो बहुत कड़ी भी बहुत टेस्टी बनेगी। और ये धनिया है, धनिया को मैंने गोटा साबुत धनिया है, इसको मैं थोड़ा सा तोड़ दी हूँ, मतलब कूट दी हूँ इसको, और इसमें हींग डाली डाल रही हूँ एक चुटकी। और इसमें करी पत्ता डालूँगी, एक साउथ इंडियन इसमें डिश पड़ेगा करी पत्ता, तो इसमें मैं करी पत्ता डालूँ। करी पत्ता का छोंक भी बहुत टेस्टी बन मतलब बहुत अच्छा लगता है। तो इसको मैं अच्छी तरह से इसको थोड़ा चला लूँगी। तो देखिए दोस्तों, ये इसको थोड़ा सा आ, कलर चेंज हो गया है इसका। अब मैं इसको उठा के कड़ी में डाल दूँगी। देखिए कड़ी बगल में है और इसमें डाल दे रही हूँ। इसको डालते साथ इसका ढक्कन लगा देना है, जैसे हम सारा इसमें छोंक लगाएंगे। बस इसको थोड़ा सा दो मिनट के लिए ढक देंगे। तो देखिए अब ये दो मिनट के बाद मैं इसको पूरा अच्छी तरह से मिला लूँगी पूरे कड़ी में।
तो लग रहा है ना यम्मी और गजब का एकदम कड़ी। एकदम देखिए दोस्तों, ये इस क्या इसका कलर कितना मस्त लग रहा है और खाने में भी लग रहा है कि पूरा निकाल के अभी इसे खा लें। तो जब भी बन रहा था तो मुझे ऐसा ही लग रहा था। और देखिए बिल्कुल भी टूटी नहीं है, अच्छा सा पूरा है, देख रहे हो आप। तो मैं इसको तोड़ के दिखाऊंगी कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है। तो एक पकौड़ी लूँगी और इसको मैं कट करके दिखाऊंगी कि कैसा ये कितना सॉफ्ट बना है। तो ये तुरंत ही पक जाए, टूट जाएगी। देखिए इसको थोड़ा सा टच की हूँ, देखिए कैसे ही टूट गया है। कोई कोई पकौड़े बनाते हैं तो बहुत कड़ा और हार्ड रहता है। तो चलिए अब मैं पकौड़ी की सब्ज़ी बनाऊंगी। तो इसमें मैं रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। अब इसमें जीरा डाली हूँ एक टीस्पून और इसमें फिर हींग डालूँगी दो चुटकी और साथ ही साथ मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। तो सारा चीज़ मैं लोहे की कढ़ाई में ही बना रही हूँ, आपके साथ शेयर कर रही हूँ। लोहे की कढ़ाई में बना सकते हो, खाना बहुत अच्छा रहता है शरीर के लिए। तो देखिए अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ एक चम्मच। अब इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें मैं टमाटर डालूँगी। तो इसमें मैं दो टमाटर ली हूँ, दो टमाटर बड़ी वाली, और इसमें हल्दी स्वाद अनुसार, सॉरी हल्दी कलर के लिए, और इसमें नमक स्वाद स्वाद अनुसार डाली हूँ। और इसमें धनिया पाउडर दो चम्मच और एक चम्मच जीरा पाउडर और कश्मीरी मिर्च। और इसमें हरी मिर्ची आप, अगर आप हरी मिर्ची नहीं खाते हो तो इसमें आप लाल मिर्ची ऐड कर सकते हैं। तो देखिए सबको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है, भुनना बहुत ज़रूरी है। अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे पूरा मसाले को, कच्चा नहीं बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो देखिए फ्राई हो रही है। फ्राई होने के बाद में हम इसमें अब थोड़ा पानी डालेंगे, इसको पकने के लिए, बॉयल होने के लिए रखेंगे। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा मेरा वीडियो तो आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पर नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहे, जो भी, भी मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच जाए। तो दोस्तों देखिए इसमें हरी मिर्ची मैं लास्ट में डाल रही हूँ और ये बॉयल हो बॉयल हो गई है। अब इसमें मैं पकौड़ी डाल दूँगी जो पकौड़ी बना के रखी थी। तो देखिए सारा इसमें पकौड़ी डाल रही हूँ और इसके ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा रहना है क्योंकि ये पकौड़ी बाद में जाके सॉफ्ट होगी और इसकी ग्रेवी सूख जाएगी। तो इसमें थोड़ा सा पानी रहना ज़रूरी है क्योंकि ये बाद में पूरा पकौड़ी पानी को सोख लेता है। तो थोड़ा सा ग्रेवी आप ज़्यादा डालोगे, रखोगे इस जैसे मैं दिखा रही हूँ, और बाद में ये अपने आप सॉफ्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।